के सिंदाटू साथ सरक्षक लोगदन सेवा संस्तान आप से रुरू करता हूं गया है और इस चासित जो पोरें के साथ में हमाया स्कुर्शन पुदान करें और उसके बाद दन्यवाद करस्मादा करने के लिए मैं आलेनी प्रफेशन विवान सर्मा साथ से रुरू करूगा व के लिए सम्मान जिक्रम है तो वो क्रमशा और मंचा से इन सभी अधितियों का सम्मान भी बाकी है कि अलेनी जट्रों सभी भाई और बेनों मित्रों आज बहुत अच्छा लगा यहां पर जो कभी सम्मेलन हो रहा है इसको अटेंड करके पिछले कुछ वर्शों से मैं आतो रहा हूं लेकिन कवियों की एक बहुत बड़ी क्वालिटी यह हर बार वो कुछ ना कुछ नया निकाल लाते हैं और बहुत रोमांचक दना देते हैं को पता नहीं किस चीज़ में दिख जाता है कभी या कभी को उसकी वूंद पर लिख देते हैं कभी कई फंड़न्डी दीग उद पर लिख दिया है कभी इतिहास के कुछ अंशों पर लिख दिया कवी अपने दिल का दर्द जाहिर कर दिया चाहे खुद का दर्द हो चाहे किसी और का हो तो बहुत ही रुमान चेक रहा है और फेना में चार्दिस साल बिताने के बार एक जो बहुत शक्ति है कवीता में कवीता ये बहुत ही शक्तिशानी माधियन है कविता में मैं गीत भी शामिल कर रहा हूँ श्रेर शायर भी शामिल कर रहा हूँ और जो बाकी अलग अलग जरिये हैं वो भी जिस राज्जे के लोगों को जिस राश्टर के लोगों को अपने इत्याफ पर गर्ण होता है वो देश वो राश्टर बहुत ज़्यादा इसी बुलंद होसले से शक्तिशाली हो जाता है जरूरी नहीं है कि हर जगां कर सबसे लेकर मॉडल हत्यार हो ज़्यादा जरूरी है वो हत्यारों के पीछे जो अद्वी हैं जो इंसान है उनका होसला कैसा है उनका मनोबन कैसा है और यह जो कविता का मात्यम है इसके जरिये पैनिकों का जरूरी नहीं पैनिकों के अलावा देश के आम नागरिक का भी जो होसला बढ़ता है तो देखते ही बनता है और यदि मैं एक अंग्रेजी का शब्द यूज कर लूँ यह बहुत ही बड़ा फोर्स मंटिप्लायर होता है दिखने में शायद एक या दो लेकिन एफेक्ट कम से कम 30-35-40 का होता है हम मेवाड में हैं इसलिए मेवाड का ही उदारण ले लेते हैं अब अज्मेर की तरफ से आईए धीम दिवेर के आसपास आते आते हवामे या धर्ति में ही कुछ है आपके मन में वो फीलिंग्स ही आने लग जाती है अब हम मेवाड में आ रहे हैं और यह एक अलगी कितर भी पूजी निया भूनी है यही फीलिंग दूसी तरफ से आप आए चाहिए देशुरी की तरफ से या फिलोना की तरफ से इदर आते हैं हुआ में कुछ ना कुछ तो है जिससे यह आप महसूस करने लगते हैं और अपने लिए जिश्के और दुनिया के कई फानों में कुछ न पूसर अरियां से कटना हैं होई हैं है के वार इतनी अलग अलग सालों पर जहां भी आप जाओं कुछ आपको बहुत ही बहुत ही बड़ा इतिहास बहुत ही बड़ी इतिहासी गटना हुई हुई मिलती है फिर अगर उत्तर से यह आया आप अब दिवेर पहुंशते हैं आपने हल्दी गाटी का तो जिक्र किया लेकिन एक स 176 के युद के मुकादे दिवेर का 1582 का युद बहुत ही बड़ा निरणायक था और उस युद के बाद में अगपर ने कभी मिराटी तरह पांट उठाकर देखने की हिम्मत नहीं अब और अंदर आ जाईए नाद्वारा पहुंशते हैं को कोई छटा काम नहीं था जो मिली और वो जगह भी बहुत बड़ा खत्रा मोल देते हुए राजसिंजी के शर्दाज भी याद हैं कि आप यहां पर स्तापित करिए और हमारे एक लाख योदा भी बारे जाएं तो भी आप यहां पर सुरक्षित रहें हैं और आप नदर आईए बोड़ा दक्षिन की तरफ जाईए चावंड के फास से जो में रोड बुजड़ता है तो चावंड के बोर्ड देखते ही कुछ ना कुछ मन में आने लग जाता है माराना प्रताप ने वहां को जो भी किया उसकी ज्यादा डीटेल में मैं नहीं जाओगा और आके जाईए स्रलूंबर पहुचते ही हाडी राणी एक दम से ज्याने आ जाती है तो बहुत जादा समय नहीं लेते हुए मैं यहीं कौँगा भी एत्यास और कविता का जाद मिश्रिण होता है यह तो एक बहुत ही बड़ी शक्तिि अकने पर पिदा करते हैं इत्यास काश्रम मैनारिया साथ्व भी यहां थे शौए में मस अठील बीजान मातुब साथ्वान जाए इसे और इतिहास का इतिहास में से जो तत्य हैं वो ढूंड कर निकालते हैं कुछ प्राइट के कारण निकालते हैं हमारे इन सब तत्यों को कविता में आप सब पिरूपते हैं कविता की माला आहाब बनाते हैं और बारत की संस्कृती जो एक सब्सक्राइं थाल हैं है हमस्कृती में सब्सक्राइब सब्सक्राइब आप ही इतियास को जीवित रखते हैं और जिससे देश आगे बढ़ता है एक सुद्रिण फांडेशन पर एक सुद्रिण नीर पर जिस देश की संस्कृति कम्जोर है जो देश अपनी संस्कृति को बूल गया हो सकते वह आगे नहीं बढ़ सकता जो शाव BEN जो नैशनों सिक्यूरिटी होती है उसमें भी दो या तीन बहुत बड़े वैंत्यकूर्ण तो तर्थ बहुत मेहत्रकूर्ण रोते हैं स्द्रूंब होते है उनमें से एक बहुत मज़ूथ स्द्रूंद आपकी असन्स्कृति होताँ क्योंकि आप इस चीज दिर रक्षा कर लेगे एक रख्षा नहीं कर ने आप अपने देश की बैलियूज की रख्षा कर रहे हैं आपने डेश संस्क्रिती रख्षा कर रहे हैं और वहीं संस्कृती है जो असला आगे बढ़ाती है और कि सभी देश वासियों को अपने देश के प्रती गर्व महसूस करने के लिए प्रेलित करती है आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद आप पदारे और हम सब बहुत लाबार में धुए आपने जो पुती अधीत उन से ज्यादा समय नहीं लेते हैं आप सब कहेंगा फिर से धन अधने वाद मतलबार में मतलबार में जर्णंता की आप को अब तोड के उल्द में जेह मल और कर्थाजी के नम शुनावागार कल्ला जी इस तीन जोक्त कि महत्ति का हें जैमेल्धी और कल्ला जी के बंच्टे एँर आप इसलिए हमारे भी स्ने आदर प्रेंप और च्वाईत और छयों की बामना के चार्णाद अम्मान चार्ण जुड़ेंँ मैं इसको नभन करता हूं कि यह हमारा होतला बाड़ने के लिए तंग मन और दंग सबसे अमें से साथ रहते हैं समय आज सुबह आप हमारे साथ मौतपार के मोटूट थे और अभी यहां और आने वाले दो दिन के कार्ट्रमों में और तीसरा जब समापन्वा लगाया थे सक्टिवीट पर कार्ट्रम होगा तब भी आपका आशिवार भरभर में पर्म करेगा मेरकोम व्यक्ति और उनके शम्मत होते हैं सभी इस तरीके कार्यों में वो जुचते हैं सभी जाके यह चाह होते हैं तो मैं घगावत के से कहूंगा कि एक दब फ़ेले तो मन्छ का क्वागत करते हैं पिर परमश कभी कभी।